Labrador retriever ये डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, फ्रेंडली है और नए ओनर्स के लिए तो एक बेस्ट चॉइस है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि Labrador retriever भी दो टाइप के होते हैं? एक होता है Labrador retriever जो कि है English Labrador retriever और एक होता है American Labrador retriever. तो इन दोनों के बीच में हम डिफरेंस janege कि कौन सा आपके लिए बेस्ट हो सकता है, क्या-क्या चीज़ें जिससे पता कर सकते हो कि कौन सा डॉग ब्रीड कौन सा है, और काफ़ी कुछ आपको आपके प्यारे डॉग ब्रीड के बारे में जानने मिलेगा। तो वीडियो को अभी एक लाइक कर दीजिए, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपको इस चैनल पे ऐसे ही न्यू वीडियोस मिलती रहती है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहले जानते हैं कि ये दोनों डॉग ब्रीड एग्जिस्टेंस में कैसे है, कैसे ये अलग-अलग ये डॉग ब्रीड बने। तो सबसे पहले जो Labrador retriever है उसका ओरिजिन न्यूफाउंडलैंड कनाडा से है। ये डॉग ब्रीड वहाँ पे फिशरमैन की हेल्प करते थे, जैसे कोई फ़िश उन्होंने हंट की या डक हंट किया तो ये जाके उसे रिट्रीव करके लेके आते थे। साथ साथ ये डॉग ब्रीड अलग-अलग क्लाइमेट्स टेम्परेचर में सर्वाइव कर सकते हैं। इसी दौरान एक इंग्लिश नोबल्स ने इनके ऊपर नज़र पड़ी, तो ये डॉग ब्रीड को मतलब इनमें से कुछ डॉग ब्रीड वो लोग अपने साथ ले गए और वहाँ जाके उन्होंने इस डॉग ब्रीड के ऊपर काफ़ी ज़्यादा रिसर्च की। ये dog breed decades of research के बाद एक ब्रीड बनी है। इनिशियली ये सिर्फ एक ही थी, जैसे Labrador retriever एक ही एग्जिस्टेंस में थे, लेकिन काफ़ी स्पेशलाइज्ड रिसर्च के बाद, डेकेड्स के बाद, ब्रीडिंग के बाद इसकी दो टाइप की डॉग ब्रीड बनी। एक बनी American Labrador retriever, दूसरी बनी English Labrador retriever. इसमें जो English Labrador रिट्रीवर्स है वो शो लाइन की तरह काफ़ी ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं, यानी उनकी अपीयरेंस पे काफ़ी ज़्यादा ध्यान दे के वो डॉग ब्रीड ब्रीड की गई थी। और दूसरी जो American Labrador retriever है वो वर्किंग कैटेगरी से बिलोंग करती है। अब बात करते हैं इन डॉग ब्रीड की अपीयरेंस की। इन दोनों में डिफरेंस लगाना काफ़ी इजी हो जाता है अगर आप थोड़ा सा इन दो, दोनों डॉग ब्रीड को कंपेयर करो तो। सबसे पहले English Labrador retriever, जिनका जो है हेड वाइडर होता है, इनकी जो नेक है, चेस्ट है, वो भी काफ़ी ज़्यादा थिक होती है। साथ साथ इनका जो डबल वाटर रेजिस्टेंट कोट पाया जाता है Labrador retriever में, वो भी थिक होता है। उसी जगह American Labrador retriever का जो भी हेड होता है, नेक होता है, वो आपको थिन देखने को मिलता है। इनके जो मजल्स होते हैं, टेल होती है, वो काफ़ी नैरो होती है। और इन दोनों ही डॉग ब्रीड को आपको कलर कोड से पहचानना है तो उनके कुछ ही कलर्स जो है ए के सी के दौरान अप्रूव्ड है, यानी अमेरिकन कैनल क्लब जो है अप्रूव करता है। वो है येलो, ब्लैक और चॉकलेट। इन कलर में ही आपको ये डॉग ब्रीड देखने को मिलती है ज़्यादातर। हालांकि आपको रेड फॉक्स और ग्रे कलर में भी देखने को मिल सकता है, लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा रेयर होता है और ज़्यादातर देखने को नहीं मिलता, इसलिए अमेरिकन कैनल क्लब ने भी इसे रिकॉग्नाइज़ नहीं किया है इन कलर्स में।
इन डॉग ब्रीड की साइज़ के बारे में अब बात कर लेते हैं। American Labrador retriever का जो हाइट होती है वो 54 से 62 सेंटीमीटर तक हो सकती है। साथ साथ इन डॉग ब्रीड का वेट जो होता है वो 24 से 36 केजी तक हो सकता है। ये डॉग ब्रीड जो है स्लिमर होते हैं, इनके लेग जो है काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग होते हैं English Labrador retriever के मुकाबले में, जो कि इन्हें परफेक्ट बनाता है फिजिकल एक्टिविटी में, रनिंग टाइप में और अलग अलग टास्क परफॉर्म करने के लिए। और बात करें English Labrador retriever की तो उनका वेट हो सकता है ट्वेंटी पाउंड ज़्यादा American Labrador retriever से, क्योंकि वो उनके मुकाबले में हैवी और हैवियर होते हैं। उनकी जो हाइट होती है वो 54 से 57 सेंटीमीटर तक हो सकती है। ये डॉग ब्रीड उनसे थोड़े स्मॉल होते हैं, लेकिन जैसे मैंने बोला हैवी होते हैं वेट में, जो कि इनको एक परफेक्ट डॉग शो के लिए एक परफेक्ट डॉग ब्रीड बनाता है। अब बात करते हैं इन डॉग ब्रीड के टेम्परामेंट्स के। ये दोनों ही डॉग ब्रीड, जैसे कि मैंने बताया कि एक ही डॉग ब्रीड से आई है, तो इनमें जो डिफरेंस होगा वो मिनिमल होगा। ये दोनों ही डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा lovable, affectionate, love to play with their owner, ऐसे अलग अलग चीज़ें जो इनमें सिमिलर देखने को मिलती है। ये दोनों ही डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक होते हैं। हालांकि जो American Labrador retriever होते हैं वो थोड़े राउडी टाइप होते हैं, फिजिकली ज़्यादा अच्छे होते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि English Labrador retriever आलसी हो। इसका मतलब ये नहीं कि वो एक्सरसाइज नहीं कर सकते, उन्हें भी एक्सरसाइज की ज़रूरत होती है और वो एक्सरसाइज भी करते हैं। उन्हें एक्सरसाइज करना, अपने ओनर के साथ खेलना पसंद ही होता है। अब बात करते हैं इन डॉग ब्रीड की ग्रूमिंग की। ग्रूमिंग के मामले में दोनों ही डॉग ब्रीड को ग्रूमिंग की ज़रूरत होती है, लेकिन जैसे मैंने पहले बताया कि इंग्लिश जो Labrador retriever होते हैं उनका कोट थीन थिक होता है, तो उनको थोड़ी सी ज़्यादा ज़रूरत हो सकती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी ज़्यादातर, ऐसा कुछ नहीं। आप अगर डेली उनकी ग्रूमिंग करते हो, हेयर ब्रश करते हो अच्छे से, तो आपको ये इशू देखने नहीं मिलेगा। फ्लोर पे भी आपको हेयर्स देखने नहीं मिलेंगे ज़्यादातर। अब बात करते हैं इन दोनों ही डॉग ब्रीड की एक्सरसाइज के बारे में। आपको क्या लगता है कि इन दोनों डॉग ब्रीड में से किस डॉग ब्रीड को ज़्यादा एक्सरसाइज की ज़रूरत पड़ सकती है? कमेंट करके ज़रूर बताएं। ऐसे दोनों ही डॉग ब्रीड को एक्सरसाइज की ज़रूरत होती है, जैसे दूसरे डॉग ब्रीड को ज़रूरत होती है। लेकिन ये डॉग ब्रीड काफ़ी ईगर टू प्लीज़ होते हैं, काफ़ी इंटेलिजेंट होते हैं, जो भी आप इन्हें सिखाते हो काफ़ी जल्दी जल्दी सीखते हैं। लेकिन इसमें जो American Labrador retriever होगा वो ज़्यादा ट्रेनेबल होगा English Labrador retriever के मुकाबले में, क्योंकि ये डॉग ब्रीड ज़्यादातर फील्ड वर्क टाइप में यूज़ किए जाते हैं। इनमें ऐसा नहीं है कि आप इनको हार्डेस्ट ट्रेनिंग की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा हार्ड ट्रेनिंग दे दी, ऐसा नहीं है। नॉर्मल ट्रेनिंग दे रहे हो, मीडियम दे रहे हो, वो भी काफ़ी है इनके लिए, ये जल्दी से जल्दी सीख भी लेंगे और समझ लेंगे। लेकिन सोशलाइजेशन काफ़ी ज़रूरी है दोनों में।
ताकि ये डॉग ब्रीड बड़े होकर अच्छे से ग्रो हो सके, कोई और डॉग ब्रीड, पेट्स, एनिमल उनके साथ अच्छे से सोशलाइज हो सके। इसलिए इन दोनों ही डॉग ब्रीड में सोशलाइजेशन काफ़ी ज़रूरी होती है। सोशलाइजेशन भी इनकी बचपन से आपको स्टार्ट करनी होगी, वरना आगे चल के प्रॉब्लम हो सकती है। सोशलाइज इजीली हो जाएगी, आप आजू बाजू कोई भी आपके फ्रेंड्स हो, कोई पेट्स हो, किसी और डॉग ब्रीड के साथ आप उनके साथ खेलने दीजिए, टाइम स्पेंड करने दीजिए। इस तरह से ये डॉग ब्रीड आसानी से सोशलाइज हो जाएंगे। एक्सरसाइज एक्सरसाइज की अगर मैं बात करूँ तो दोनों ही डॉग ब्रीड को एक्सरसाइज की ज़रूरत होती है, लेकिन जो American Labrador retriever है वो अलग अलग टास्क में, एलिजिटी ट्रेनिंग में, हाइकिंग में, स्विमिंग में, ऐसे ऐसे टास्क में यूज़ ऑलरेडी किए जाते हैं। तो ये डॉग ब्रीड छोटी छोटी बात पे जल्दी से एक्साइटेड होते हैं, उनको ये सब टास्क परफॉर्म करना काफ़ी ज़्यादा परफॉर्म अच्छा लगता है। और उसी जगह English Labrador retriever थोड़े से मेलो होते हैं। ये डॉग ब्रीड आराम से नॉर्मल वॉक कर लेंगे तो भी खुश हो जाएंगे। ये डॉग ब्रीड जल्दी से एक्साइटेड नहीं होते American Labrador retriever की तरह, लेकिन इन दोनों डॉग ब्रीड को एक्सरसाइज देना काफ़ी ज़रूरी होता है। हेल्थ की बात करूँ मैं तो दोनों ही डॉग ब्रीड के हेल्थ इश्यूज़ थोड़े बहुत आपको देखने को मिलते हैं और दोनों में जो हेल्थ इश्यूज़ है वो सिमिलर ही है। जैसे कि एग्जांपल ले लूँ मैं, हिप डिस्प्लेशिया, कैथरेट, ऐसे अलग अलग डिजीज़ या फिर प्रॉब्लम्स इनमें देखने को मिल सकते हैं। इसलिए इनकी एक्सरसाइज और रेगुलर चेकअप पे ज़रूर से ध्यान दें। लाइफ स्पेन की बात करूँ, ऑन एन एवरेज इन दोनों ही डॉग ब्रीड की टेन से लेकर ट्वेल्व ईयर्स की लाइफ स्पेन होती है। ये दोनों ही डॉग ब्रीड की अलग अलग क्वालिटीज़ होती है और अलग अलग तरह से ये रखे जाते हैं। आशा करता हूँ आपको इन दोनों ही डॉग ब्रीड की डिफरेंसेस के बारे में पता चला होगा और ये वर्सेस की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। ऐसे ही कोई और टॉपिक पे, कोई और डॉग ब्रीड पे चाहिए वीडियो तो ज़रूर से कमेंट करके बताएं। आप भी चेक कर लीजिए और बताइए कि आपका Labrador कौन सा है इन दोनों टाइप में से। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी जो मैंने बताया वर्सेस की American Labrador retriever versus English Labrador retriever. आशा करता हूँ ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलता हूँ मैं आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।